नारज जी ने कहा के अहम तू पृत्वीम यातों ज्यात्वा सर्वोत्यमा मिती मुश्करम चा प्र्यागम चा काशीम गोदा वरीं तठा हरी चेत्रम कुरू चेत्रम स्री रंगम से तु बंधनम के नारज जी मारा जी कहते हैं मैंने सोचा कि जिस दर्टी पर समय समय पर भगवान का अवतार होता रहता है वो दर्टी कितनी सवभादिस है जरह मैं भी तो इस दर्टी पर जाओ भगवान का अवतार केवल इसी दर्टी पर होता है और विश्क कि किसी भी राष्ट्र में भगवान का उता नहीं होता इसलिए दुन्या के किसी भी राष्ट के साथ में मां सब्द नहीं है अमेर्का को अमेर्का माता नहीं कहते हैं रूस को रूस माता नहीं कहते हैं जापान को जापान माता नहीं कहते लेकिन भारत वर्ष को ही क्या कहते हैं भारत माता की जैन और इंग्लिस वालों ने भी फादर इंडिया नहीं किया क्या नवाद किया उसका दमदर इंडिया मदर इंडिया मा सब्द के वल क्योंकि इसी धरती में वो छंकता है जो भगवान दुंः को भी जनम दे सकती है दुनिया की किसी भरती में इस्षार का फुत्र पाइधा हो सकता है जीसस के रूप में इस्वर का सीवत चशप्र के था मेसी रूप में लेकन अगर भगवान अवतार लेता है तो छाई वो भगवान दुर्ध वो सब इसी धरती पर आवधरत होती है इसलिए भरत आहम तो पृत्वी में आतो ज्यात्वा सर्व उत्मामती सर्व सेट धराधाम समत करके मैं पृत्वी पर गया पुषकरमचा प्रयागमचा कासी सबसे पहले वो पुषकर गए पुषकर क्यों गए पुषकर क्यों गए पुषकर क्यों गए और कहीं प्युमी चलेगगी उशलिए कि जब भी कोई भारत-म रह रहा व्यक्ति अगर भारत से इंडिया आएगा तो सबसे पहले वो अपने माता-पता की भूमि पर जाएगा और ब्रमा जी किसके पुत्र नारज जी किसके पुत्र हैं ब्रमा जी की और ब्रमा जी का छेत्र कौन है तीर छेत्र पुष्कर छेत्र इसलिए सबसे पहले वो अपने पिता के सहर में पुष्करमचा और उसके बाद में फिर उनकी तीरत्यात्रा शुरू ही जब आप आगे त उसके बाद में तीर्थ यात्रा तो सबसे पहले तीर्थ राज प्रियाग, पुष्करम्चा, प्यागम्चा और फिर प्रियाग जब आप पहुंच जाओगे तो जो भी जाता है उसका मन करी ही जाता है कि गोश्वा में जी ने काया है मुक्ति जन्म मही जान जान खान अगहानी कर जहाँ वससंभवाने शुकासी शुष्करम्चा प्यागम्चा काशी गोदा वरीम तथा